फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम prashnavali 9.1 के सभी प्रश्न को देखने वाले हैं। इस प्रश्नावली में जितने भी प्रश्न हैं, यानी कि इस प्रश्नावली में हमें 16 प्रश्न है और 16 प्रश्न को हम बारी बारी से इसी वीडियो में देखेंगे, यानी कि ये मैराथन क्लास होने वाला है। और इसका चैप्टर का नाम है त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग। ठीक है, prashnavali 9.1, इसका प्रश्न संख्या 1 है। सर्कस का एक कलाकार एक 20 मीटर लंबी डोर पर चढ़ रहा है जो अच्छी तरह से तनी हुई है और भूमि पर सीधे लंबे खंभे के शिखर से बंधा हुआ है। यदि भूमि स्तर के साथ डोर द्वारा बनाया गया कोण 30 डिग्री का हो तो खंभे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। यानी कि यहाँ पे हमें एक खंभा दिया गया है और उससे 20 मीटर लंबी डोरी, यानी कि एक खंभा दिया गया, ये एक खंभा है। आइए आकृति देख लेते हैं इसका। देखिए इसका आकृति क्या है, देखिए ए बी यहाँ पे खंभा है, तो देखिए ए बी यहाँ पे खंभा है और ए सी डोरी है, ठीक है, जो कि 20 मीटर है। और यहाँ पे भूमि से देखिए 30 डिग्री का कोण बना रहा है। तो यहाँ पे देखिए इसमें हमें कोई हमें खंभा वंबा नहीं बनाना है, सिर्फ हमें ट्रायंगल की मदद से सवाल को सॉल्यूशन करना है। ठीक है, तो आइए पहले जो दिया गया है इसे लिख लेते हैं। ठीक है, लिखेंगे हल, हल दिया गया है, नहीं तो हम ऐसे कर लेते हैं माना की। ठीक है, क्या कर लेते हैं, माना की लिखेंगे, माना की, माना की ए बी एक खंबा है, एक खंबा है, खंबा है। ठीक है, देखिए ए बी एक खंबा है। ठीक है, और क्या है इसमें ए सी 20 मीटर का डोरी है। ठीक है, तो लिखेंगे और, और ए सी, ए सी बराबर कितना है, 20 मीटर, 20 मीटर का डोरी, का डोरी बंधा हुआ है, बंधा हुआ है। ठीक है, और इसमें क्या दिया गया है, तो 30 डिग्री दिया है। कोण ए सी बी लिखेंगे, कोण ए सी बी बराबर 30 डिग्री दिया गया है। ठीक है, अब देखिए ये समकोण त्रिभुज है, तो लिखेंगे अब समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है। देखिए हमें इसमें बेसिकली ये देखना है कि हमें दिया क्या गया है और हमें निकालना क्या है, ठीक है। तो देखिए हमें खंभे की ऊंचाई ज्ञात करने के लिए कह रहा है, तो खंभा तो ये है, यानी कि ये वाला भाग हमें ज्ञात करने के लिए बोल रहा है, और यानी कि हमें दिया क्या गया है, डोरी की लंबाई दिया गया है, तो हमें इससे हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है, आधार से। देखिए समकोण के सामने वाला भुजा क्या कहलाता है, कर्ण कहलाता है, तो ये एच हो गया, ठीक है। और न्यूनकोण के सामने वाला भुजा क्या कहलाता है, लंब कहलाता है, तो इसे पी से सूचित करते हैं, ठीक है। तो देखिए हमें पी और एच में देखना है, ठीक है। तो पी और एच हमें त्रिकोणमिति का अनुपात छः होता है, पी और एच का संबंध किससे होता है, हम देखिए यहाँ पे अगर पी बट्टे एच करेंगे, पी बट्टे एच करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, साइन हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा, और एच बटे पी करेंगे तो कोसेक थीटा हो जाएगा, ठीक है। आप कोई भी ले सकते हैं, चलिए हम साइन लेते हैं, ठीक है। तो लिखेंगे पी और एच का किससे आता है, साइन से, लिखेंगे साइन थीटा बराबर, ये आपको पहले ही लिखना होता है, ठीक है, साइन थीटा बराबर पी बटे एच। आप चाहे तो ऐसे भी लिख सकते हैं, पी का जो है ए बी है, ए बी भुजा पी है, ए बी बटे ए सी, ठीक है। और देखिए थीटा का मान यहाँ पे तीस डिग्री दिया गया है, ठीक है। तो लिखेंगे साइन, सॉरी साइन तीस डिग्री बराबर, तो देखिए आप चाहिए पी बटे एच लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, हम ए बी लिखते हैं, ठीक है, ए बी बाय ए सी, ठीक है। अब देखिए साइन तीस डिग्री का मान कितना आता है, वन बाय टू होता है। ये हमने त्रिकोणमिति आठ दशमलव तीन में जो है पढ़ा चुके हैं, आपने अगर वीडियो नहीं देखा है तो हमारे एम डब्ल्यू के प्ले लिस्ट में जाके वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। और देखिए ए बी का मान कितना है, ए की ए बी का मान नहीं दिया गया है, तो हम ए बी की जगह ए बी ही रहने देंगे, ठीक है। और देखिए ए सी कितना दिया गया है, तो बीस मीटर दिया गया है, ठीक है। तो लिखेंगे यहाँ पे बीस, ठीक है। और अब देखिए क्या करेंगे, हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे देखिए तो टू सौ ए बी को गुना करेंगे तो two A B, two A B बराबर बीस को एक से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा बीस, ठीक है। तो और ए बी बराबर क्या हो जाएगा, बीस बट्टा में दो, ये कैंसिल हो जाएगा टेन टाइम में, ठीक है। तो इसलिए लिखेंगे, इसलिए ए बी बराबर दस मीटर। ठीक है, तो देखिए ए बी का मान हमें आ गया है, हमें ए बी आ गया है और मान क्या रहा था, खंबे की ऊंचाई, खंबा तो ए बी ही है। ठीक है, तो हमें आ चुका है, तो यही हो जाएगा हमारा आंसर। तो लिख देंगे यहाँ पे एक लाइन, अतः अतः खंबे की ऊंचाई, खंबे की ऊंचाई ऊंचाई क्या है, ए बी बराबर कितना आया है, दस मीटर। यही हो जाएगा हमारा आंसर। ठीक है, आई होप कि आप सभी को सवाल समझ में आ गया होगा। अब चलिए हम प्रश्न संख्या दो की ओर चलते हैं।